बंदे बंदे श्री एसोशेट द्वारा निर्मित बेर हाउस क्याज के सुद्धाटन कारिक्रम ने मंच पर पस्तीप गुरखपुर ग्रामेड के लोगत्रिय विधायक सी विपिंच सिंग्जी भारती जन्ता पार्टी की प्रदीश के अपाध्यक्स और विधास परिस्व सबस्या दॉक्तर धर्मेद्र सिंग्जी माने विधायक सी प्रदीश सुकला जी माने विधायक सी राम चौहान जी भारती जन्ता पार्टी की महानगर की अध्यक्स सी राजेस गुपता जी स्री एसोसी के प्रोप्राइटर स्री योगेश मणी त्रिपाठी जी सी प्रिजेस मनी त्रिपाठी जी एसीन पेंट के जन्रल मैनेजर मुकेश कुमार जी और आज के सव घाटन कारेक्रम पस्तित गौरकपुर महानगर गौरकपुर ग्रामेंड चोरी-चोरा और स्री एसोसेट से जुड़े वे सभी उपस्तित भाईयों पहनों मैं सबसे पहले गौरकपुर और पूर्विर तरब्रदेश को एक अभिनो सोच वेयर हाउस के रुप में फ्लम्द करवाने के लिए सियोगेश मरी तिरपार्टी के और प्रजेश मरी तिरपार्टी जी को हिर्वे से बढ़ाई देता हूँ कि उन्होंने एक अभिनो कारिक्रम इसके मात्यम से करते वे नए रोजकार के उसर सिर्जित किये हैं भायो मेलो वेयर हाउसिंग में भी आज एक नई संभावना तल्यात कलासी जा रही है पहले भी फोर्ट कार्पुरेशन आप इंडिया के द्वारा CWC के द्वारा कापरेटिंग के द्वारा वेयर हाउस बनाई जाते थे लेकिन तक्नीक उनके पास पुरानी होने के कारण अक्सर वहां नुकसान ज़्यादा हो जाता था समय के लूप तक्नीक को अगर हम नहीं अपनाएंगे तो कमपटीशन से बाहर हो जाएंगे और इसलिए प्रधान मंत्री मोदी जी जब नौवर से पहले देश की बागदोर समाले थे तो उन्होंने देश को एक नया विजन किया था कारे करने का और प्रधान मंत्री मोदी जी के इस विजन के इन रुप कारे करते वे उतर प्रदेश सरकार ने वेर हाउसिंग एंड लॉजिस्टिक की अपनी एक पॉलसी बनाई इन पॉलसी के पहट बड़े पैमाने पार निवेसक कोंको निवेस करने के लिए प्रदेश में भी आमन कित किया और यही नहीं बड़े बड़े वेर हाउसिंग के साथ साथ हम लोगों ने तो हरक बलाग अस्तर पर महला सिंसे भी समों और वहां के प्रगति सील किसानों को भी कहा कि हम आपको अमदान देंगे आप अपने आँख छोड़े चोड़े वेर हाउस तेयार करिए कोल्ड स्टोरेज बनाईए जिससे आपकी उत्ताथ को अधिक दाम मिल सके और उस जिससे एक लगातार कारे हो रहा है लेकिन मुझे आज इस मोती राम अट्डा में आकर के देख करके बहुत अच्छा लगा अक्सर थी प्रिजेस मरी तिरपाटी जी के साथ मुलाकात होती थी और उन्होंने मुझे यह कहा था कि आप देखना में मोती राम अट्डा में एक बहुत अच्छा काम करूंगा और भाईो बेनो सत्मुच नों ने ये करके दिखा दिया इसके लिए मैं योगेस मरी तिरपाटी जी को और भिरजेस मरी तिरपाटी जी को फिर दैसे धन्यवाद देता हूं भाईो बेनो एक तरब इन लोगों ने यहाँ पर स्री एसोसेट के द्वारा ये वैर हाउस बनाये गया तो एसियन पेंट को भी इसकी आउस सकता थी और एसियन पेंट ने इतने बड़े वैर हाउस के लिए महीने में 22 लाग रुपे महिने के किराये पर इसको किराये पर लेवी लिया है आप देख सकते हैं कि बेखते अकर महनद करेगा विजन के अनुरूप उसको इंप्लिमेंट कर देगा तो पेरणाम आने में देर नहीं लगती है और आज प्रेणाम दिया गया A.C.N.Paint जैसे प्रतिश्टिक कमपनी ने इसको किराये पे लेकर के अपने पूर्वे उत्तर व्रदेश की सप्लाई को बिहार की सप्लाई को नेपाल की सप्लाई का केंडर बिल्दो भी गोरगपुर बना दिया है अब यहाँ पे अनेक लोगों को यहाँ से सप्लाई चेन में मदब मिलेगी इनका एक वफर बोदाम हो गया यह इस फीड मेंने एक संभावनाए है और इन संभावनाओं का आगे वढ़ा करके हम रोजकार की संभावनाओं को बहुत तेजी के साथ आगे वढ़ाने का कारे कर सकते हैं मुझे प्रसंता है कि लगभग सवाचार एकड़ छेतरफल में पहला आवाज हो यह वेरहाउस है एक लाग तेईस जार वर्क फुट भूमी पर यहाँ खड़ा किया गया है और यहाँ अपनियाद में इस जन्पत का तो संभावता यह पहला वेरहाउस है गोरकपूर का तो पहला ही है मैं मानना हूं मैं मेरा मानना है पूर्वी उत्तरफ्रदेश का भी यह पहला वेरहाउस है जो इतने भफ्य तरीके से इतने बड़े पैमाने पर यहाँ पर बना करके तैयार किया गया है और यह भी मुझे प्रसंता है कि 2022 में जब हम लोग उत्तरफ्रदेश ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोचन करने की तैयारी कर रहे थे उस समय जो जन्पदस्तर पर वेरहाउसिंग एंड लोजिस्टिक की पॉल्सी के तहट निवेस्ट की संभागाओं का मन्तिक कर रहे थे उसी समय स्रीय सो सेट ने राज्य सरकार के साथ अपना M.O.U. किया और मातर नौ महिने के अंदर इसको बना करके भी खड़ा कर दिया है इस वेरहाउस के निर्माण में लगभग 30 करोड रुपे पूरी पूजी लगी है जमीन, इस्टर चार पूरा उसको खड़ा करने में और इसमें यानि ये पूरा वेरहाउस इसके साथ बन करके तयार हुआ है सौभाई गुरुप से उत्तर प्रदेश की वेरहाउस एन लॉजिस्टिक नीटी वेरहाउस के लिर्माण के भुल्य की लाकत पर हम प्रदेश सरकार के द्वारा जूट भी देते हैं और उसी के तहब यहाँ वेरहाउस आच्छादित होगा आज का ये कार्य अभी नोग कार्य है हजारों लोगों को रोजगार मिलेगा विकास की एक प्रक्रिया के साथ एक सप्लाई चेन के साथ मोती राम अट्टा जुड़ेगा और भायो बहनो मार्केट के साथ जब हम चलना प्रारंब करेंगे तो विकास की प्रक्रिया को तेजी के साथ आगे वढ़ाने में हमें और मदद मिन पाईगी आज का समय समय के इन डूप तकनीक को पनाते वे आगे वढ़ने का समय है अगर हमने समय के इन रूप अपने आपको बदला नहीं आज की जरुवत के साथ से पक्निक को अपनाया नहीं तो इस परवर्टिन सीव दुनिया में हम पिछड जाएंगे और याद रखना काफले में जो ब्यक्ति उस काफले का हिस्सा बन करके अपनी मंजिल को प्राप्त करता वही सखलता प्राप्त कर पाता है काफले में जो ब्यक्ति पीछे जा थूड जाता है और फिर धेरे धेरे करके पिछड़ता जाता पीछे पीछे चला जाता है उसके लिए फिर मंजिल प्राप्त करना एक दूबर्द यानि एक दूर की कोड़ी हो जाती है। ये समय के इंडूप उठाया गया ख़दन, तक्नीक पर आधारित, आज की जरुतों को पूरा करने वाला एक नया अत्याधुनिक वैर हाउस यहां पर तेयार किया गया है। बहुत सारी समाने सरकार की अलग अलग सेक्टर की पॉल्सीज हैं और मुझे प्रसंता है कि फरवरी 2023 में राज्य सरकार ने अपना ग्लोबल इन्वेस्टर समिट जो आई जित किया था। इस ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के दोरान राज्य सरकार ने उस समय हर जन्पद में भी इन्वेस्टर समिट के आविजन किये थे उसके रोड सोच किये थे उसके MOU संपन हुए थे। बोरक कुर में भी बात अच्छी संख्या में I know you sign वही थे। पुरे प्रदेश भर में 36 लाग करोड रुपे के प्रस्ताओं राज्य सरकार को प्राप्त होई थे। अच्छतिस लाग करोड रुपे के प्रस्ताओं के साथ प्रदेश के 75 जन्पद में कोई जन्पद ऐसा नहीं था जिसमें निवेश के प्रस्ताओं न प्राप्त होए हो। और आज मुझे प्रसंता है कि जो MOU 2022 के अंत में हुआ था आज उसका एक मूर्त रूप इस्री एसोसियेट के द्वारा निर्मित मौती राम अड़्टा का ये त्याधिनिक वेर हाउस के रूप में हम सब को देखने को आज यहां पर प्राप्त हो रहा है। मुझे पुरा विश्वास है कि जिन लोगों ने इन्वेस्टर समिट के दोरान MOU किये हैं या जो MOU करने में बंचित रह गए थे वे तेजी के साथ अपना आवेदन आगे बढ़ा करके अपनी लिवेश को जमीनी धर्यादर पर उतार करके दिकास की प्रक्रिया को तेज कर देखते वे रोजकार और नौकरी की संभाना को आगे बढ़ाने का कारे करेंगे आज के सौसर पर मैं एक बार फिर से श्री एसोसेट को इस अभीनों कारे के लिए हिसने से धन्यबाद देता हूं प्रदेश सरकार के और से उन्हें बढ़ाई देता हूं अपनी सुपकाना देता हूं और विस्पास ब्यक्त करता हूं कि स्री एसोसेट का यहों पक्रां इस सेत्र में वेर हाउसिंग के फिर्ड में नए निवेश को आगे बढ़ाने में मदद करेगा आपके अउसर इस अउसर पर मैं आप सब को फिर जैसे बढ़ाई देता हूं अपनी सुपकाना देता हूं धन्यबाद जैहिए अब भन्यबाद महले हम सब उसीम योगी आतितनाद को सुन रहे थे आप